हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? फिर से एक बार आपका स्वागत है आपके अपने चैनल में Career Bhai में। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं कि एक HR की जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या-क्या होती हैं, यानी कि उसको क्या-क्या करना पड़ता है। तो इसका अगर मैं आपको एक ओवरव्यू बताने की कोशिश करूं तो बेसिकली ये वो आदमी होता है जो कि सारे रिक्रूटमेंट से रिलेटेड चीज़ों में इन्वॉल्व होता है। जो नए रिक्रूट्स आते हैं उनको ट्रेनिंग का प्रोग्राम कैसा हो ये वो लोग जो हैं वो तैयार करते हैं। इसके अलावा सारे जो वहाँ पर काम करते हैं लोग उनका पूरा रिकॉर्ड रखते हैं। तो बेसिकली हम कहें कि एडमिनिस्ट्रेशन का काम देखते हैं, लेकिन थोड़ा इनका इन डेप्थ जो है वो हम जानकारी लेने वाले हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों इंतज़ार किस बात का है। अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो दोस्तों जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहली बात तो इनको ये करनी पड़ती है कि HR इनिशिएटिव्स जो लिए जाते हैं और बाकी की जो डेवलपमेंट प्रोसीजर होती है उसके अंदर जो है वो ये लोग एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं। तो बेसिकली HR इनिशिएटिव्स जो है वो जनरल एक वर्क वर्क कल्चर जो है वो डेवलप करना और बाकी के जो प्रोग्राम्स है, जो ट्रेनिंग प्रोग्राम्स वगैरह हैं उनको वहाँ पर अच्छे से बनाना, तो ये इनके इनिशिएटिव्स होते हैं। बाकी भी चीज़ें होती हैं तो इनके अंदर जो है वो ये लोग काम करते हैं और सपोर्ट की तरह वहाँ पर काम में आते हैं। इसके अलावा company की जो पॉलिसीज़ और प्रोसीजर होती हैं उनके ऊपर काउंसलिंग भी ये लोग प्रोवाइड करते हैं, यानी कि जो नए नए लोग वहाँ पर आते हैं काम करने के लिए, जिनको हायर किया जाता है, उनको जो है वो सारी चीज़ें यहाँ पर समझाना कि हमारी पॉलिसीज़ क्या हैं, किस तरीके की प्रोसीजर है, क्या-क्या रूल्स को फॉलो करना पड़ेगा वगैरह वगैरह, तो ये बताना भी उनका काम वहाँ पर होता है। दोस्तों अब आते हैं इनका मेन जो job होता है और वो होता है कि रिक्रूटमेंट की प्रोसेस में एक्टिवली इन्वॉल्व होना। तो बेसिकली job description तैयार करना, कितनी वैकेंसीज है वो लिखना, उसके लिए ऐड तैयार करना, ऐड डालना और साथ ही साथ जो नए एप्लीकेशंस आते हैं उनको सॉर्ट करना कि कौन से एप्लीकेशंस को हमें आगे भेजना है, किन कैंडिडेट्स को बुलाना है इंटरव्यू के लिए, उनकी टेस्ट कैसे लेनी है, उस टेस्ट को डिज़ाइन करना, ये भी इनका काम होता है। तो बेसिकली ये जो पूरी रिक्रूटमेंट की प्रोसेस होती है उसको पूरा का पूरा ये लोग कैरी आउट करते हैं। कई बार ये लोग तो वहाँ पर इंटरव्यू के अंदर भी बैठ जाते हैं, कई बार जो है वो फाइनेंशियल चीज़ें डिस्कस करने के लिए, तो इसके लिए भी HR लोग जो हैं वो इंटरव्यू में बैठ जाते हैं अपने सीनियर्स के साथ। तो ये सारी प्रोसेस जो है उसका एडमिनिस्ट्रेशन यही लोग वहाँ पर देखते हैं। इसके अलावा दोस्तों जैसा कि मैंने पहले कहा कि वहाँ पर ट्रेनिंग प्रोग्राम्स जो है उनको डिज़ाइन करना भी इनका काम होता है और साथ ही साथ जो एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज़ हैं जो अभी काम कर रहे हैं उनका परफॉर्मेंस कैसा चल रहा है उसका असेसमेंट करना और उसका जो है वो एक स्टडी करना, उसका एक रिकॉर्ड बना करके रखना, ये भी इनका काम होता है। साथ ही साथ दोस्तों ये भी उससे पता चलता है कि किस एम्प्लॉय ने कैसा काम किया है, कौन सा एम्प्लॉय वहाँ पर इंसेंटिव लेने के लिए एलिजिबल है, तो ये सारी चीज़ें जो है वो इन्हीं के असेसमेंट से पता चलती है। इसके अलावा जो मैनेजमेंट होता है, यानी कि जो बड़े लेवल पर मैनेजर्स बैठे हुए होते हैं, उनके साथ भी ये लोग असिस्टेंस करते हैं डिसिप्लिनरी और साथ ही साथ ग्रीवेंसेस के इश्यूज़ में, यानी कि कुछ एम्प्लॉयज़ की कंप्लेंट्स आ रही हैं, कुछ आपसी रंजिशें हो रही हैं, क्लैशेस हो रहे हैं, कॉन्फ्लिक्ट हो रहे हैं, तो उसके बारे में वहाँ पर जो है वो इश्यूज़ को सॉल्व करने में ये लोग आगे आते हैं। साथ ही साथ जो है वो ऑफिस का एक वर्क कल्चर होता है, कुछ रूल्स होते हैं, उनको ठीक तरीके से फॉलो किया जा रहा है या नहीं, तो ये भी ये लोग जो है वो इंश्योर करते हैं। इसके अलावा दोस्तों एम्प्लॉयज़ का रिकॉर्ड भी ये लोग रखते हैं कि जैसे कि कितने दिन काम पर आए हैं, इनकी छुट्टी कितनी हुई है, इस महीने को इनको इंसेंटिव मिला है नहीं मिला है, दिवाली का बोनस मिला है नहीं मिला है, इनका जो है वो इंक्रीमेंट ड्यू है या नहीं, अभी इनकी सैलरी क्या है वगैरह वगैरह। साथ ही साथ जो लीगल चीज़ें होती हैं उनकी तरफ भी ये लोग ध्यान देते हैं कि कितने घंटों की शिफ्ट होनी चाहिए और लेबर लॉज के मुताबिक सब कुछ सही जा रहा है या नहीं, तो ये सारे लीगल जो एस्पेक्ट्स होते हैं उनकी तरफ भी ये लोग ध्यान देते हैं। तो दोस्तों ये कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं एक HR की। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, काम का लगा है, तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।